सामुदाइक स्वास्ते केंद्र में परसब कराने के लिए महिलाओं ने पैसे लेने का लगाया आरोप परसब बाद मिलने वाली सरकारी राश्री दिलाय जाने की मांगी आपको बता दें कि जहांसी जिले के मौरानिपूर सामुदाइक स्वास्ते केंद्र में आदा दरजन महिलाओं ने सामुदाइक स्वास्ते केंद्र के अधिक्षक के नाम प्रातना पत्र देते हैं बताया कि शिकायत करता सभी महिलाओं की डिलीवरी अस्पताल में की गई थी तो वहीं पर सब की बाद सरकार के दोरा जो साहता राशी मिलती है वह इन महिलाओं को आज तक नहीं मिली है जबकि डिलीवरी कराय जाने के बाद एक साल का समय भी वेतित होने जा रहा है इसके साथी महिलाओं ने आरोप लगाया कि डिलिवरी के दोरान उनके पैसे की वसूली की गई थी वह वापिस दिलाई जाने की मांग की गई महिलाओ ने बताया कि इस पूरे परक्राण के संबंध में स्वासे केंदर अधिक्षा के शिकायत की गई थी लेकिन आज तक कोई निस्तारण नहीं किया गया तो वहीं शिकायत करता महिलाओं ने बताया कि उनकी गाओं की आशा पर भी कई तरह की गंबीर आरोप लगा कर नोटिस दिये गए हैं जो की जूटे हैं साथी आरोपों की निश्पक्ष जाच कराय जाने की मांग महिलाओं की द्वारा की गई है साथी चेताबनी दी गई है कि अगर उनकी समस्या का समाधा नहीं होता है तो वैं जहां सी जिलादीकारी के समक्ष शिकायत करने को मजबूर होंगी मौरानी पुर से अंजना यादब की रिपोर्ट सब्सक्राइबर करें इस पर साथ नहीं हो पर नहीं हो ड्यावाइबर को मेरे को लेकर मेरे लाबार्तियों का किसी का नो मैंने वहूं इसका एक साल को हुआ और इतना है नहीं मेरे लावार्त कियों सब्सक्राइब की नहीं है तो समस्या करा है लगाए हैं। अधिक सबस्वेश्व लेते हैं हम क्या करें है अपने कहा नहीं है कि अपने कहा नहीं पैसा लगा है किसको दिये आपने विद्धारी से नी की अब क्या चाहिए यह आप एस वीडियो को लाइक आप करें हमारी जैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रस करें